Principles of Systematics module 98, identification of family Salticidae. Family Salticidae के जो मेंबर्स हैं ये जब कोर्टशिप करते हैं तो उस वक़्त जो मेल स्पाइडर है ये बहुत सारे वाइब्रेटरी क्यूज़ का इस्तेमाल करता है। एक तो जो फैमिली साल्टिसिडी के जो मेंबर्स हैं ये कलरफुल हो सकते हैं, ये अपने कलर्स की बेस के ऊपर फीमेल को अट्रैक्ट करते हैं। उसके साथ साथ ये अपनी बॉडी के जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उनको वाइब्रेट करते हैं, ये डिफरेंट किस्म की डांसिंग शो करते हैं, ये डिफरेंट किस्म की मूवमेंट्स शो करते हैं जो कि जिग जैग मूवमेंट्स भी हो सकती हैं। इसी तरीके से जो फीमेल है वो अपने पेल्प को वाइब्रेट कर सकती है। जब एक मेल डिफरेंट किस्म के क्यूज का इस्तेमाल करता है in order to attract the females, उसके बाद जो मेल है ये चेक करता है कि जो फीमेल है वो रिसेप्टिव है या नहीं। उसके लिए जो मेल स्पाइडर है वो अपनी फ्रंट लेग का इस्तेमाल करता है और इस फ्रंट लेग के ज़रिए वो फीमेल की बॉडी को टच करता है। अगर इस लेग के टच करने से जो फीमेल है वो स्टिल रिसेप्टिव हो तो इससे मेल स्पाइडर ये अंदाज़ा लगाता है कि फीमेल कोर्टशिप बिहेवियर के लिए रेडी है। अब जो मेल स्पाइडर है वो अपना जो जेनेटिक मटेरियल है, अपना जो स्पर्म्स है वो फीमेल की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करता है। तो इस तरीके से इनके अंदर जो कोर्टशिप का बिहेवियर है वो आगे की तरफ बढ़ता है। अब एक जो साल्टिसिड स्पाइडर है, जैसा कि इस स्लाइड के अंदर देखा जा सकता है, उसके बॉडी के दो कंपोनेंट्स होते हैं। इस स्लाइड के अंदर जो पहला कंपोनेंट है जहां पे आइस को वाज़े तौर पर देखा जा सकता है, इसकी जो मीडियन आइस है वो काफ़ी वाज़े तौर पर नज़र आ रही हैं। ये पार्ट प्रोसोमा कहलाता है, इसको सेफेलोथोरेक्स भी कहते हैं। जो दूसरा पार्ट है वो ओपिस्थोसोमा कहलाता है या एब्डोमेन कहलाता है। दोनों पार्ट प्रोसोमा और ओपिस्थोसोमा एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। वो स्ट्रक्चर जिसके ज़रिए ये दोनों पार्ट एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं उसको पेडिसल कहा जाता है। कुछ स्पाइडर्स के अंदर ये जो पेडिसल है ये वाज़े तौर पर देखा जा सकता है, लेकिन बहुत सारे स्पाइडर्स के अंदर ये पेडिसल वाज़े तौर पर नज़र नहीं आ रहा होता, क्योंकि सेफेलोथोरेक्स और एब्डोमेन एक दूसरे के इतने करीब आ चुके होते हैं कि पेडिसल वाज़े नहीं होता। इस स्लाइड के अंदर ब्लू कलर के अंदर हम एब्डोमेन या ओपिस्थोसोमा को देख सकते हैं।
अब जो एब्डोमेन है इसका जो लास्ट पार्ट है उसके साथ रेड कलर के स्ट्रक्चर्स अटैच हैं। ये जो रेड कलर के स्ट्रक्चर्स हैं इनको स्पिंडर्स कहा जाता है। अब जो स्पिंडर्स की तादाद है ये डिफरेंट स्पीशीज के अंदर फ़र्क हो सकती है और जो स्पिनर्स के पेयर्स हैं इसकी जो लेंथ है वो भी डिफरेंट स्पाइडर्स के अंदर वेरी करती है। स्पिनर्स बेसिकली वो स्ट्रक्चर हैं जिसके ज़रिए स्पाइडर मुख्तलिफ़ किस्म के सिल्क की प्रोडक्शन करते हैं और ये जो डिफरेंट किस्म के सिल्क्स हैं इनको स्पाइडर यूज़ करते हैं प्रे कैप्चर करने के लिए, एग सैक बनाने के लिए या फिर इवन ड्रैग लाइन के तौर पर भी इनको यूज़ किया जा सकता है। इस स्लाइड के अंदर जो ब्लू कलर के अंदर पार्ट दिखाया गया है ये प्रोसोमा है। इसको हम सेफेलोथोरेक्स भी कहते हैं। इंसेक्ट्स के अंदर ये जो पार्ट है ये दो हिस्सों के अंदर तकसीम होता है, एक हेड पोर्शन कहलाता है और दूसरा सेफेलोथोरेक्स कहलाता है। लेकिन यहाँ पे ये दोनों जो पोर्शन है वो फ्यूज कर जाते हैं और फ्यूज करने के बाद एक सिंगल स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको सेफेलोथोरेक्स कहा जाता है। इस स्लाइड के अंदर देखा जा सकता है कि जो स्पाइडर्स हैं उसकी जो लेग्स हैं, जो इसकी फोर पेयर्स होते हैं फंक्शनल लेग्स के, वो सेफेलोथोरेक्स के साथ अटैच होते हैं। स्पाइडर्स की लेग्स का कोई भी पार्ट ऐसा नहीं है जो कि एब्डोमेन के साथ अटैच होता है। इसी तरीके से हमने ये भी देखा कि जो स्पाइडर्स हैं उसकी जो लेग्स हैं वो सेफेलोथोरेक्स वाले रीजन के अंदर ही मौजूद होती हैं। इसी तरीके से जो स्पाइडर्स हैं इनके जो चैलिसरा होते हैं जिसके ऊपर फैंग्स लगे होते हैं वो भी इसी पोर्शन के अंदर मौजूद होते हैं। चैलिसरा को स्पाइडर्स प्रे कैप्चरिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं और जो चैलिसरा है इसी के अंदर वैनम ग्लैंड मौजूद होता है, इसके ऊपर फैंग लगे होते हैं और जो वैनम ग्लैंड से वैनम प्रोड्यूस होता है वो फैंग्स के ज़रिए स्पाइडर्स अपने प्रे के अंदर इंजेक्ट करते हैं, उनको इमोबिलाइज करते हैं और उसके बाद उनके ऊपर फीडिंग करते हैं।